Hello friend, Sociology with Dhruv Dixit channel में मैं आपका स्वागत करता हूँ। आज आपके साथ एक नए इश्यू पे चर्चा करूँगा। 15 जून विश्व वृद्ध दुर्व्यवहार दिवस के रूप में मनाया जाता है। 15 जून 2011 से मनाया जा रहा है। हालांकि 2006 में इसकी अवधारणा आई थी, लेकिन यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र संघ ने इसे 15 जून 2011 से पारित किया और हर वर्ष बुजुर्गों के साथ होने वाले दुर्व्यवहार पे ये दिवस मनाया जाता है। अभी जो सर्वे आए हैं बहुत से, उससे पता चला कि 10% से ज़्यादा वृद्धों के साथ उनके रिश्तेदार ही दुर्व्यवहार करते हैं। मतलब उनके परिवार के, उनके बेटे बेटी भाई बहन जो हैं वही उनके साथ दुर्व्यवहार करते हैं। आज की डेट में भारत में लगभग 14 करोड़ बुजुर्ग हैं, जो देश की आबादी का 10% है। 10% आबादी हमारे यहाँ बुजुर्गों की है। और कोरोना काल के बाद से तो इनकी हालात या इनकी स्थितियाँ बहुत ख़राब हुई हैं। वृद्धों की आय में, स्वास्थ्य में, सुरक्षा, पेंशन, जीवन शैली में बहुत कुछ बदलाव आया है। धीरे धीरे वृद्धों के साथ में उनकी स्थितियाँ बदलती जा रही हैं। और अभी एक पत्रिका में न्यूज़ आई है, हेल्पेज इंडिया। हेल्पेज इंडिया एक स्वयंसेवी संस्था है। इसने एक सर्वेक्षण किया, बताया कि इकहत्तर परसेंट बुजुर्ग कोई भी काम नहीं कर रहे। साठ साल से ऊपर के लोगों को सामान्यतः बुजुर्ग माना जाता है, तो इकहत्तर परसेंट लोग किसी भी प्रकार के काम में संलग्न नहीं है। छत्तीस परसेंट काम करने के लिए तैयार हैं। वो चाहते हैं हमको अगर कोई काम मिल जाए, कोई ऐसा सम्मानजनक काम मिल जाए, उनके लायक, उनकी मनपसंद का, या वो जिस काम को कर सकते हैं ऐसा काम मिल जाए, तो वो काम करने को तैयार है। और चालीस परसेंट ऐसे हैं जो लंबी उम्र तक, मतलब उम्र उनके लिए कोई बाधा नहीं है, वो तो काम करना चाहते हैं। आपने देखा होगा रतन टाटा लंबी आयु के हैं, लेकिन सक्रिय हैं, काम कर रहे हैं। नेताओं की तो बात छोड़िए, लंबी उम्र में भी वो काम करते रहते हैं, उनमें हौसला बुलंद रहता है। इकसठ परसेंट बुजुर्गों को सुलभ रोजगार के मौके ही नहीं। हेल्पेज इंडिया का सर्वे है कि उस सर्वे में आया कि इकसठ परसेंट, सिक्सटी वन परसेंट बुजुर्ग जो कह रहे हैं उनको हमको रोजगार के कोई मौके नहीं। राष्ट्रीय report with the gap understanding and needs ने कई तथ्य, एल्डर नीड्स ने जो बुजुर्गों की नीड्स है, एक रिपोर्ट आई है bridge the gap understanding elder needs, इसमें कई तथ्य उचित हुआ है कि सरकार ने बुजुर्गों की स्थिति सुधारने के स्थान पर 45% ने वर्क फ्रॉम होम की शुरुआत की है, उनतीस परसेंट ने सेवानिवृत्ति में आयु में वृद्धि की, कई जगह 60 है, 65 है, इसमें वृद्धि की जाए। ऐसे कुछ रिपोर्ट्स में प्रावधान रखे गए हैं कि ये करना चाहिए। अगर देखा जाए तो आर्थिक रूप से तीस परसेंट जो बुज़ुर्ग हमारे यहाँ पेंशन और नगद हस्तांतरण पर निर्भर है। ऑनलाइन ट्रांजैक्शन नहीं कर पाते हैं, डिजिटल युग में वो भी उतने अपने आप को परफेक्ट नहीं समझ पाते हैं। आँखों की समस्या, गलत ट्रांजैक्शन, गलत पिन, उसके कारण उनका पैसा कई बार निकल गया, तो वो नगद लेन देन पे ही ज़्यादा हस्तांतरण पे विश्वास रखते हैं, पेंशन और नगद। चालीस परसेंट स्वयं को आर्थिक रूप से मज़बूत नहीं मानते। चालीस परसेंट ऐसे हैं जो मानते हैं कि मैं आर्थिक रूप से सक्षम नहीं हूँ। सैंतालीस परसेंट बुज़ुर्ग जो परिवार की आय है, परिवार पे ही निर्भर करते हैं, तो आर्थिक रूप से असुरक्षित हैं। इनके लिए पैंतालीस परसेंट वृद्धों का मानना है कि जो पेंशन मिल रही है, जो सरकार की स्वयंसेवी सेवाओं द्वारा या एलआईसी द्वारा या जो सेवानिवृत्त होते हैं, उनका कहना है पैंतालीस परसेंट वृद्धों का कि हमको पेंशन पर्याप्त नहीं है। मैं जिस शहर जबलपुर में, यहाँ पे पेंशन भोगियों की संख्या ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे चार <clears throat> सुरक्षा संस्थान है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज हैं, बीएसएनएल का बहुत बड़ा ऑफिस है, रेलवे है, तो ऐसे और स्टेट गवर्नमेंट के कई शासकीय ऑफिस हैं। तो यहाँ पे पेंशन धारकों की बहुत संख्या है और इन्हीं से जो सर्वे आया है, जो मैंने पूछा, मैंने कुछ लोगों से, वो कह रहे हैं कि पेंशन तो हमको पर्याप्त है, लेकिन हमारे बच्चों की नज़र हमारे पेंशन पे रहती है। मकान भी बना लिया सेवानिवृत्त लोगों ने, लेकिन मकान में भी अब कुछ काम कराना पड़ता है तो उनको बच्चों पे निर्भर होना है, बच्चे दुर्व्यवहार करते हैं। तो दुनिया में ऐसे कई बुजुर्गों या वृद्धों के दुर्व्यवहार पे कई प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं जिससे कि बुजुर्गों की स्थिति सुधरे। जापान कह रहा है कि साठ वर्ष में रिटायर होने की उम्र जो है उसको कंटिन्यूअस एम्प्लॉयमेंट के रूप में दोबारा काम करने पर कम वेतन पे ज्वाइन कर सकते हैं। जापान ने कहा कि हम बुजुर्गों को कंटिन्यूअस रख सकते हैं, लगातार रख सकते हैं सतत रूप से और एम्प्लॉयमेंट देंगे, लेकिन जो सैलरी पहले अगर एक लाख मिल रही थी तो हम फिर उनको पचास हज़ार पे रखेंगे, साठ हज़ार पे रखेंगे। जर्मनी में बुजुर्गों को काम करने के लिए प्रयास हो रहे हैं। जर्मनी भी सरकार, जर्मनी की सरकार भी चाह रही है कि बुजुर्गों के साथ दुर्व्यवहार रोकने के लिए उनको काम पे लगाया जाए। 2012 में यहाँ रिटायरमेंट की उम्र पैंसठ वर्ष थी, जो बढ़ाने का प्रयास चल रहा है और दो हज़ार उनतीस में ये सड़सठ वर्ष हो जाएगी। जर्मनी में इनिशिएटिव 50 प्लस, इनिशिएटिव 50 प्लस कार्यक्रम चलाया जाता है। वृद्धों को प्रशिक्षण, आजीवन सीखने की, कि आजीवन वो कुछ ना कुछ सीखते रहें, उनके प्रोग्राम चलाए जाते हैं। भारत में भी ऐसे ही चलाए जा रहे हैं, लेकिन अभी देखा है कि भारत में कुछ बुजुर्गों से जो चर्चा हुई वो कह रहे हैं हम, हमको अपना पारिवारिक वातावरण नहीं मिलता, परिवार से है हमको उपेक्षा मिलती है। बुजुर्गों का कहना है जिन जिस परिवार को हमने बनाया, सिंचित किया, पाला पोसा, वो परिवार ही हमारे अगेंस्ट चल रहा है, परिवार भी हमारी मदद नहीं करता। खासतौर से बच्चे पढ़ लिख के दूसरे शहर में चले गए, IT sector में चले गए, विभिन्न कंपनियों में काम कर रहे हैं, एमबीए करके आए, इंजीनियरिंग करके, लेकिन वो अब इस शहर में नहीं आना चाहते। जबलपुर जैसे शहर जो कि मध्य प्रदेश का एक महानगर है, यहाँ के बुजुर्गों का कहना है कि बच्चों को बैंगलोर, मुंबई, अहमदाबाद, पुणे, चेन्नई, यहाँ की जीवन शैली ज़्यादा पसंद है। वो कहते हैं ये तो पिछड़ा हुआ है, जबलपुर को वो गांव कहते हैं, बोले यहाँ रह के क्या करें, यहाँ कोई संभावनाएं नहीं है और कोई अपेक्षाएं नहीं है, यहाँ हमारी नीड्स फुलफिल नहीं हो सकती, यहाँ की लाइफ स्टाइल वैसी नहीं है। इस लाइफ स्टाइल के चलते वो अपने बुजुर्गों, अपने पेरेंट्स से ही दुर्व्यवहार करते हैं, उनके साथ रहना नहीं चाहते हैं। अगर आते भी हैं तो उनको उपेक्षा करके चले जाते हैं। दिवाली के दिन आएंगे, पूजा हुई और तत्काल फ्लाइट लेके निकल जाते हैं। ये कुछ आंकड़े हैं। 15 june को वृद्ध दुर्व्यवहार दिवस मनाया जाता है यूनाइटेड नेशन की तरफ से। मेरा आपसे निवेदन है कि हम सब जो हैं बुजुर्गों का ध्यान रखें, बुजुर्ग हमारे हैं, हम भी कल बुजुर्ग होंगे, इस भावना के साथ रहें। आज के लिए इतना ही। बुजुर्ग हमारे अपने हैं, उनके साथ दुर्व्यवहार ना करें, उनके साथ सामान्य रूप से जीवन बिताएं, उनको अपने घर का अपना सदस्य मानें। आज इतना ही। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को, आपको ऐसे ही नई नई जानकारी मिलेगी।